दोस्तों, अच्छ की इस वीडियो में मैं लड़की के दूध यानी स्टेनों को चूसने के फाइदों के बारे में बताने जा रही हूँ तोस्तों लड़की के दूध चूसना वैसे तो एक अच्छे और स्वस्थ रिलेशन के लिए बहुत जरूरी है साथ ही इसके बहुत सारे शारीरिक फाइदे भी है, जो लड़की को बहुत सी बीमारियों से दूर रखता है और एक निरगी जीवन जने में इसका बहुत बड़ा योगतान है, यह क्रिया कैसे और कौन से फाइदे पहुचाती है वह बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, कि अगर आपने हमारा यूचिब चानल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करने ऐसा करने से आपको हमारी आने वाली वीडियो उसके बारे में जानकारी मिलती रहेगी दोस्तों मर्द के लड़की के स्तनों को चूसने के टाइम लड़की काफी उत्तेजित हो जाती है जिससे उसके स्तनों की मास पेश्यां फूलती है, जिससे स्तनों का आकार बढ़ता है और वह टाइटन करने बनते हैं स्तनों को चुसवाने से लड़की के चहरे पर ग्लो बढ़ता है और उसकी सुंदर्ता में वृध्धी होती है क्योंकि लड़की के दूद चूसने से वहात्यधी को तेजना में आ जाती है जिससे शरीर में बलड का सकुलेशन बढ़ता है और नया बलड बनता है इस कारण से चैहरे पर निखार आता है स्तन चुसवाने के टाइम लड़की की सांसों की रफ्टार बढ़ जाती है वैसे सामान्य तख लड़की 1 मिनट में लगभग 20 बार सांस लेती है लेकिन स्तनों को चुसवाते समय यह गती बढ़कर 1 मिनट में 60 बार तक पहुंच जाती है जिससे फेफडों से संब्नित बीमारियां होने की सिंभावना में कमी आती है। स्तनों के चुस्वाने से breast cancer जैसी बीमारियों के होने का खत्रा भी कम होता है। लेकिन स्तनों को चुस्ता टाइम ज्यादा wild मत होना चाहिए। क्योंकि अगर किसी वजह से स्तनों में कोई चूट्या दांत वगेरा अलग जाए तो इससे स्तन cancer होने का भी खत्रा रहता है। सांसों की गती बढ़ने से दिल की धड़कन में भी व्रिधी होती है। जो स्तन चुसवाते समय सामानी यानी एक मिनिट में 72 बार से 110 तक पहुँच जाती है। जिससे दिल की exercise होती है और दिल की बीमारियों में कमी आती है। स्तन चुसवाने से स्तनों के निपल काले नहीं पढ़ते हैं। दोस्तों यह तक कुछ शायदे लड़की के दूद चूसने के लास्ट में बस यहीं कहना चाहूंगी कि इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें। और अगर आपने हमारा चानल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।